नमस्कार दोस्तों, मैं सुचित्रा आज लेके आई हूँ आपके लिए एक नए तरह के पकौड़ी की recipe. तो इस recipe को अंत तक ज़रूर देखिएगा। देखिए कितना टेस्टी और कुरकुरे बनके तैयार हुआ है। ये एक नए चीज़ से बनने वाली है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। इस तरीके से एक बार बना के ज़रूर खाइएगा और बताइएगा मुझे कमेंट में कि कैसे लगी है। तो इसको बनाने के लिए चाहिए हमें सरसों के फूल, जो हमारे घर में ही लगे हैं, तो इसको तोड़ लेंगे। आपके घर में भी अगर होगा सरसों के फूल, इस टाइम तो होता है, तो उसी सरसों के फूल से एक बार बना के जरूर खाइए, क्योंकि सरसों के फूल खत्म होने वाले हैं, उससे पहले एक बार जरूर ट्राई कीजिए। और अगर आपने एक बार बना के खा लिया तो इसका स्वाद तो पूरी साल भर नहीं भूलेंगे। इंतजार करेंगे कब सरसों का फूल का मौसम आएगा और कब हम पकोड़े बना के खाएंगे। तो इस तरीके से बनाइए ज़रूर और ज़रूर खाइएगा। तो देखिए मैंने एक टोकरी भर लिया है फूलों से। अब ले लेंगे कुछ धनिया के पत्ते जो हमारे घर में ही लगे हैं, और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। आप चाहो तो पालक के पत्ते भी डाल सकते हो थोड़ा बहुत, तो मैं नहीं डालूंगी। मैंने ले लिया एक मुट्ठी धनिया के पत्ते और इसको लेके अब चलते हैं घर की तरफ। और इसको अच्छे से मैंने साफ कर लिया है। अब इनको हमें अच्छी तरह से धो लेना है। धोते टाइम ध्यान रहे ज़्यादा मसलना नहीं है, इनको हल्के हाथों से ही धोना है। अब हम क्या करेंगे, जो धनिया के पत्ते हैं इसको हम थोड़ा टुकड़े कर लेंगे बारीक करके। जितना बारीक हम काटेंगे इसको उतना बढ़िया रहेगा हमारे recipe के लिए। तो देखिए धनिया के पत्ते हमारा कट चुका है। अब हम ले लेंगे सरसों के फूल को। इसको थोड़ा बहुत काटना है क्योंकि सरसों के फूल वैसे ही छोटे-छोटे से है, तो हल्के फुल्के से थोड़ा काट लेंगे। और काट लिया मैंने। अब ले लेंगे एक बर्तन, उसमें डाल देंगे धनिया का पत्ता और सरसों के फूल को इस तरीके से। और ले लेंगे थोड़ा सा हरी मिर्च। हरी मिर्च को हमें छोटे-छोटे करके काट लेना है। आपको अगर ज़्यादा तीखा खाना है तो आप ज़्यादा मिर्च डाल दीजिएगा। तो देखिए मिर्च को मैंने बारीक करके काट लिया है। अब डाल देंगे इसमें, इसमें डाल देंगे अब आधी कटोरी चावल का आटा, एक कटोरी बेसन, एक चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा धनिया पाउडर, थोड़ा सा खाने वाली सोडा इसमें डालेंगे, थोड़ा सा साबुत जीरा, और डाल देंगे एक नींबू का रस निचोड़ के। आप चाहो तो ना भी डालो, लेकिन आप नींबू का रस अगर डाला ना तो पकौड़ी का दुगना टेस्ट बढ़ जाता है। तो देखिए इन सबको डाल के मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। थोड़े थोड़े से पानी डालूंगी और इसका बैटर जो है ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, इसको सूखा सूखा ही रखूँगी इस तरीके की, इसमें इसीलिए ज़्यादा पानी नहीं डाला मैंने। तो ऐसे रख देंगे अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए, तो अपना पानी छोड़ देगा। कढ़ाई में हम डाल देंगे तेल। तेल मैंने रिफाइंड का लिया है। और देखिए जो बैटर बना के रखा था इसमें डालने से पहले थोड़ा सा मिक्स करेंगे और इस तरीके से डालते जाएंगे। ये जो पकौड़ी है ये एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए, मैं बार बार बोल रही हूँ, इतना टेस्टी है कि अभी भूलोगे नहीं कभी इसको अब खा के। तो इस तरीके से मैंने बना लिया है। इसको ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि ये कच्चे चीज़ जैसे कि धनिया और फूल है, ज़्यादा पकाने से जल जाएगा। देखिए बनके तैयार है सरसों के फूल से पकौड़ा। तो ये पकौड़े आपको कैसे लगे कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। तो सेम इसी तरीके से हम सारे पकौड़े को फ्राई कर लेंगे। और अगर आपके घर में लगे हो सरसों के फूल तो फटाफट से तोड़िए और बनाइए, नहीं तो सरसों के फूल ख़त्म होने वाले हैं, इस सीज़न में मिलेगा नहीं। एक बार ज़रूर खा के देखिए कैसा लगता है। तो देखिए पकौड़ा हमारा बनके तैयार है। इसके साथ हम ले लेंगे नींबू और ले लेंगे हरी चटनी, जो कि पुदीना और धनिए के पत्ते से मैंने बनाया है खट्टी सी चटनी। और देखिए कितना कुरकुरे और खस्ता बनके तैयार हुआ है। इसको चटनी के साथ तो वाह क्या टेस्ट लगता है। तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और ऐसे ही recipe पाने के लिए मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और सरसों के फूल के और भी recipe है मेरे चैनल पे, आप जाके देख सकते हो। तो पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।